Hello friends, study motivation GK channel पर मैं मंजीत आप सबका स्वागत करता हूं। और आज मैंने जो वीडियो बनाया है आपके लिए वो बनाया fundamental rights के क्वेश्चन के हिसाब से दोस्तों, और आई होप कि आप इसको बहुत अच्छे से समझेंगे और इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो पहले क्वेश्चन है दोस्तों आपका, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग से संबंधित है? In which part of constitution fundamental rights are related. तो दोस्तों आपका इसका आंसर रहेगा आंसर ए, भाग तीन से संबंधित दोस्तों मौलिक अधिकार। और इसकी ट्रिक हो जाएगी बेटा आपकी, मौलिक में तीन अक्षर आते हैं, एक, दो और तीन। तो भाग भी इसका कौन सा है दोस्तों? तीन है। तो मौलिक अधिकारों से संबंधित आपका भाग कौन सा है दोस्तों? तीन है। इसका राइट आंसर मौलिक अधिकारों से संबंधित हो जाएगा आपका भाग नंबर तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों आपका, मौलिक अधिकारों का वर्णन संविधान के, मौलिक अधिकारों का वर्णन संविधान के किन अनुच्छेदों के अंतर्गत किया गया है? In which article fundamental rights are explained in Indian constitution. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और आपको मैं बता देता हूं मौलिक अधिकारों का वर्णन आपका बारह से लेकर पैंतीस तक किया गया है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। एक से लेकर चार तक दोस्तों आपके भाग नंबर एक के आर्टिकल हैं, भाग नंबर दो के आर्टिकल आपके पाँच से ग्यारह, और भाग नंबर तीन के आर्टिकल आपके बारह से पैंतीस और छत्तीस से इक्यावन आपके भाग नंबर चार के आर्टिकल दिए गए हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, समानता के मौलिक अधिकारों का वर्णन किन अनुच्छेद के अंतर्गत है? In which article fundamental rights of equality explain in Indian constitution by. समानता के जो मौलिक अधिकार हैं दोस्तों आपके, समानता के मौलिक अधिकार आपके चौदह से अठारह के बीच में दिए गए हैं। उन्नीस से बाईस दोस्तों आपका स्वतंत्रता के हैं, राइट टू फ्रीडम, और बारह से पैंतीस मैंने अभी आपको बताया था सभी मौलिक अधिकारों का वर्णन है, और चौबीस से अट्ठाईस दोस्तों आपका धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार दिए गए हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका क्वेश्चन, सूचना का अधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सूचना का अधिकार यानी कि आरटीआई पूछ रहा है दोस्तों। आरटीआई, आरटीआई का जो वर्णन किया गया है दोस्तों आपका नाइनटीन ए के अंदर किया गया है। उन्नीस ए में आपका आरटीआई यानी कि सूचना का अधिकार दोस्तों, और इसी में आता है आपका बोलने की स्वतंत्रता, और इसी के अंदर दोस्तों आपका अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता भी आएगा। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता, ये सब स्वतंत्रता है दोस्तों आपकी उन्नीस ए के अंदर दी गई है। इसके अलावा आपका मीडिया की स्वतंत्रता भी नाइनटीन ए के अंदर ही आती है। और दोस्तों आरटीआई को दो हज़ार पाँच के अंदर लागू किया गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उपाधियों का अंत कर दिया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी आपका, ठीक है। उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, 18 आर्टिकल के द्वारा उपाधियों का अंत कर दिया गया है। जब हम 18 लिखते हैं तो पहले ये लिखना पड़ता है, यानी कि ऊ की शेप आएगी दोस्तों, और इसकी यही ट्रिक भी है। उपाधियां यानी कि 18 लिखेंगे तो ऊ की शेप आती है दोस्तों, तो उपाधियों का अंत कर दिया गया है दोस्तों आर्टिकल 18 के द्वारा। आपके जो भारत रत्न है या किसी भी प्रकार का कोई अवार्ड दिया जाता है दोस्तों, वो भी आपका आर्टिकल 18 के अंतर्गत ही दिया जाता है। ये क्वेश्चन दोस्तों हरियाणा पुलिस के अंदर पूछा गया था भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया है? तो आपको बता देता हूं दोस्तों, धार्मिक स्वतंत्रता है आर्टिकल 25 में। आर्टिकल 25 के अंदर दोस्तों 25, 26, 27 और 28 के अंदर आपकी धार्मिक स्वतंत्रता है, यानी कि रिलीजियस फ्रीडम आपकी दी गई है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है? अभिव्यक्ति यानी कि दोस्तों राइट टू एक्सप्रेशन, यानी कि जो मीडिया है, ये मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं, आर्टिकल 19 ए में राइट टू एक्सप्रेशन या फिर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से संबंधित आर्टिकल रहेगा आपका। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है दोस्तों, या फिर बोलने की स्वतंत्रता है, या फिर प्रेस की स्वतंत्रता है, ये सभी दोस्तों जो आपका आरटीआई है वो सभी स्वतंत्रता आपकी आर्टिकल 19 ए के अंतर्गत दी गई है। इसके अलावा दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण से संबंधित अनुच्छेद बताओ। Which article is related with personal liberty and protection of life? Most important question है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम के अंदर ये देखा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, ठीक है। इसके, इसका राइट आंसर है दोस्तों 21, यानी कि दोस्तों 21वां आर्टिकल आपको पर्सनल लिबर्टी और प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ का आपका जो राइट है वो प्रदान करता है, और इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों आपका ए भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, संपत्ति के अधिकार का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? In which article of constitution related with right of property? ठीक है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सबको पता होना चाहिए इसका। 31वां जो आर्टिकल अपने, अ, संविधान में होता था मौलिक अधिकारों के अंदर, उसका संबंध किससे है? संपत्ति के अधिकार से वो संबंधित है दोस्तों, और इसको अब निकाल दिया गया है, इसको कानूनी अधिकार बना दिया दोस्तों, और इसका आर्टिकल हो गया है 300 ए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, <clears throat> संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित अनुच्छेद का नाम बताओ। इसको पता है दोस्तों आपको, संविधान की आत्मा भी बोला जाता है, आर्टिकल 32 है ये, इसका राइट आंसर रहेगा सी। संवैधानिक उप-, उपचारों के अधिकार से संबंधित अनुच्छेद का नाम बताओ। Constitution रेमेडीज आपके आर्टिकल 32 में है दोस्तों, और इसमें 5 तरह की रिट्स भी जारी की जाती हैं। इसमें 5 तरह की क्या जारी की जाती है दोस्तों? रिट्स भी जारी की जाती है। अगर कोई fundamental rights को छीनता है या उनको हनन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट है, आपका क्वेश्चन है दोस्तों नेक्स्ट, लोक नियोजन से संबंधित अनुच्छेद का नाम बताओ। पब्लिक प्लानिंग दोस्तों यानी कि जो आपकी नौकरियों में समानता, इसका दूसरा वर्ड है दोस्तों, नौकरियों में समानता किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, यानी कि 16 आर्टिकल जो है दोस्तों आपको नौकरियों में समानता प्रदान करता है, या फिर इसको लोक नियोजन भी बोला जाता है। इसके एक्सेप्शन हो जाएंगे दोस्तों एससी और एसटी भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत बार आता है दोस्तों। राइट टू इक्वालिटी यानी कि समानता के जो आपके आर्टिकल है 14 से लेकर 18 तक, उसके अंदर ये चीजें एक्सप्लेन कर रखी हैं दोस्तों। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को कहां से लिया गया है? तो आपको पता है दोस्तों मौलिक अधिकारों को अमेरिका से कॉपी किया गया था भाई। कहां से लिया गया है दोस्तों? यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से लिया गया है मौलिक अधिकारों को। इसकी ट्रिक हो जाएगी ऐसे अधिकार और ऐसे अमेरिका, ऐसे अधिकार दोस्तों और ऐसे अमेरिका, यानी कि दोस्तों कहां से लिए गए हैं मौलिक अधिकार? अमेरिका से कॉपी किए गए हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? In which article is related with habeas corpus? तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों बंदी प्रत्यक्षीकरण जो मैंने अभी आपको बताया था, 5 तरह की रिट्स जारी की जाती हैं, उन्हीं में से एक है दोस्तों बंदी प्रत्यक्षीकरण। और बंदी प्रत्यक्षीकरण का दोस्तों जो आपका आर्टिकल रहेगा दोस्तों वो रहेगा 32 के अंदर दोस्तों 5 तरह की रिट्स दी गई हैं, उन्हीं में से एक जो रिट्स है दोस्तों वो किससे संबंधित दोस्तों आपकी बंदी प्रत्यक्षीकरण से। तो जो आपका आर्टिकल 32 है दोस्तों वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों ये, अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया है? अनटचेबिलिटी को दोस्तों किस आर्टिकल के द्वारा खत्म कर दिया गया है अस्पृश्यता का अंत? तो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी, यानी कि आर्टिकल 17 के द्वारा अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है। यानी 17 यानी कि दोस्तों खतरा, खतरा है समाज को दोस्तों किससे? छुआछूत से। छुआछूत से क्या है दोस्तों समाज को खतरा है, तो इस चीज को संविधान से के द्वारा दोस्तों खत्म करने का प्रयास किया गया है और इसका वर्णन दोस्तों आर्टिकल 17 के अंदर मिलता है। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दे दोस्तों। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज लेकर मैं आपके साथ आता रहूंगा, अलग-अलग टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। Thank you, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।